गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज की वीडियो हम बात करेंगे NURBS के बारे में कि NURBS जो कर्व होती हैं वो कैसे बनती हैं। इससे जो प्रीवियस वीडियो है उसमें हमने बी स्प्लाइन, बीजियर और कर्व के बारे में पढ़ चुके हैं हम, और आज हम NURBS के बारे में बात करेंगे। NURBS का, NURBS कैसे बनते हैं और जो इनसे वो बेहतर क्यों है, एडवांटेज, एडवांटेज है जो NURBS की as compare to Bezier and B spline curve के कर्व से। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। तो NURBS क्या होते हैं? Non uniform rational B spline. इसकी जो फुल फॉर्म है NURBS की वो क्या है? Non uniform rational B spline is a mathematical model commonly used in computer graphics for generating and representing curves. Curves को बनाने के लिए, जनरेट करने के लिए, उनको बताने के लिए, दर्शाने के लिए हम NURBS का इस्तेमाल करते हैं मैथमेटिकल मॉडलिंग में। और उसके बाद बताया गया एंड सरफेस, कर्व्स और सरफेस बना सकते हैं हम NURBS की हेल्प से। It offer great flexibility and precision for handling both analytical surface. इससे हम आसानी से बना सकते हैं, फ्लेक्सिबिलिटी, ये बहुत ही फ्लेक्सिबल है और प्रिसाइज है हैंडलिंग बोथ एनालिटिकल सरफेस, यानी कि हम आसानी से बहुत ही प्रिसाइज तरीके से हम कर्व्स बना सकते हैं with the help of NURBS। Analytical surface कौन सी होती हैं? एनालिटिकल सरफेस डिफाइन, डिफाइन की हुई है, defined by common mathematical formula. Analytical surface वो सरफेस होती है जिस, जो कि हम फार्मूले से डिफाइन कर सकते हैं, जिस, जिनके लिए एक कॉमन फार्मूला होता है जिससे हम डिफाइन कर सकते हैं, उसको हम बोलते हैं एनालिटिकल सरफेस। एनालिटिकल सरफेस को बोलते हैं जिसको हम फार्मूले से डिफाइन कर सकते हैं एंड, एंड मॉडल्ड शेप। तो ये NURBS के बारे में था, NURBS को कैसे डिफाइन करते हैं। Non uniform rational B spline curve, rational polynomial function is defined, ये फंक्शन से डिफाइन होता है और ये फंक्शन बताया गया है जो कि आपको न्यूमेरिकल में हेल्प करेगा। ये फार्मूला क्या है? C U is equal to summation I की वैल्यू वन से लेके के, नंबर ऑफ कंट्रोल पॉइंट के कितने कंट्रोल पॉइंट्स है उसकी वैल्यू है, डब्ल्यू क्या है वेट है, और पी आई है P I into N I, P I control point है vector, N I, N I क्या है normalised B spline basic function of degree, degree बताई हुई है, डिग्री है बी स्प्लाइन की, के यू उसके बाद नीचे यानी कि डिवाइड में समीशन जे की वैल्यू I one आई से लेके के तक, सेम वेट है और एन के कंट्रोल पॉइंट्स हैं और के। तो ये था हमारा फार्मूला जो कि आपको न्यूमेरिकल में इस्तेमाल करना है। वैसे इसके न्यूमेरिकल ज़्यादा आते नहीं है ये, वैसे आप ये फार्मूला देख लीजिए एक बार। वेट है, कंट्रोल पॉइंट्स है और normalised B spline basic function of degree है। अब देखते हैं कि ये बेहतर क्यों है, NURBS के बारे में हम क्यों पढ़ रहे हैं। इससे पहले हमने बी स्प्लाइन और bezier curve के बारे में पढ़ा है, तो NURBS के बारे में हम क्यों पढ़ रहे हैं वो देख लेते हैं। They can be efficiently handled by the computer program. एक तो ये एफिशिएंटली हैंडल कर सकता है कंप्यूटर प्रोग्राम, इसको आसानी से रीड कर सकते हैं, एफिशिएंटली हैंडल कर सकते हैं। And yet allow for easy human interaction, और जो उसके ऊपर काम कर रहा है, जैसे कि जो काम कर रहा है, जैसे कि हम अगर ये कर्व बनाते बना रहे हैं, कर्व इस NURBS की हेल्प से कोई कर्व बना रहे हैं, तो ह्यूमन इंटरेक्शन के लिए भी ये ईजी है।
Nerve surf यानी कि जो ह्यूमन है वो आसानी से इसको सीख ही जाता है कर्व्स को बनाना with the help of nerve से। Nerve surface are function of two two parametric mapping to a surface in three D shape. इससे जो इससे प्रीवियस वाली थी वो टू डी थी और ये three D three D shape. The shape of the surface determined by the control point. जो थ्री डी शेप है ये कंट्रोल पॉइंट्स की हेल्प से हम डिफाइन करते हैं। ये तो प्रीवियस में भी था कि बीजर और बी स्प्लाइन में भी कंट्रोल पॉइंट से हम जो शेप है वो चेंज कर सकते हैं। मगर इसमें एक और एडवांटेज क्या है कि हम इसका वेट चेंज करके भी कंट्रोल पॉइंट का जो वेट है उसको चेंज करके भी जो कर्व की पोजीशन है उसको चेंज किया जा सकता है। ये इसका एक मेन एडवांटेज है। जैसे यहाँ पे दिखाया है ये कंट्रोल पॉलीगन है ये और ये कंट्रोल पॉइंट्स है। ये आपको जो डॉट डॉट दिख रहे हैं ये पॉइंट्स है और ये पॉइंट की मदद से जो हमारे पास ये कर्व्स, ये Nurbs curve है, Nurbs की हेल्प से हमने जो कर्व बनाई है ये बताई गई है कंट्रोल पॉलीगन में। तो इसकी ये थी एडवांटेज कि हम इसको क्यों इस्तेमाल करते हैं। और जो हमने जो जैसे कि प्रीवियस जो हमने पढ़ी है कर्व्स, कर्व्स उसमें क्या होता था, देखिए उसमें क्या होता था, जैसे कि ये कंट्रोल पॉइंट्स है और जो कर्व है ये ऐसे पास करती थी इसके इधर से, यानी कि अप्रोक्सीमेट मेथड लगाता लगता था इसमें। अप्रोक्सीमेट मेथड क्या था कि, कि जहाँ पे कंट्रोल पॉइंट उसके बहुत दूर से जो कर्व है वो बन रही थी, मगर इसमें क्या है जहाँ पे कंट्रोल पॉइंट्स है वहीं पे कर्व बन रही है। ये देखिए जहाँ पे कंट्रोल पॉइंट्स है वहीं पे कर्व जो बन रही है, जैसे कि यहाँ पे बताया गया है। तो इस ये बहुत ही प्रिसाइज है, हमें पता चल जाएगा कि कहाँ पे हमने कंट्रोल पॉइंट को कहाँ पे चेंज करना है जिससे कि हमारी कर्व है वो माइनर डिफ्लेक्शन भी दे दे हमें। ये देखिए ये लाइंस के ऊपर से जा रही है, जो इस बी स्प्लाइन और बीजर है वो बहुत ही अप्रोक्सीमेट मेथड हमें शो करते थे, यानी कि कर्व उससे बहुत दूर रहती थी जहाँ पे कंट्रोल पॉइंट्स होते थे। और यहाँ पे क्या हो रहा है, कंट्रोल पॉइंट के ऊपर से ही जो हमारी कर्व है वो बन रही है। ये इसका एक एडवांटेज हो रहा है। तो ये था हमारा Nurbs के बारे में कि Nurbs क्या होती हैं। ये, ये सभी क्या Nurbs, bezier और ये सभी जो कर्व हैं वो हम किसके लिए, जो ये हम बात कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं बीजर, बी स्प्लाइन, ये Nurbs है, ये सब सिंथेटिक इक्वेशन है जो हमें हेल्प करते हैं कर्व बनाने के लिए। तो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.